नमस्कार, राज्यसभा टेलीविजन के कार्यक्रम Media Manthan में आपका स्वागत है। मैं हूँ Urmilesh. Media Manthan के आज के एपिसोड में हम बात करेंगे हिंदी मीडिया विचार का संकट या बाजार का दबाव। इस विषय पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं चार खास मेहमान। हमारे साथ हैं अभय कुमार दुबे, सीएसडीएस के संपादक। हमारे साथ हैं विष्णु नागर, शुक्रवार पत्रिका के संपादक। हमारे साथ हैं वरिष्ठ टीवी पत्रकार राहुल देव और न्यूज़ 24 के प्रबंध संपादक अजित अंजुम। अभय कुमार दुबे, बातचीत की शुरुआत हम आपसे करते हैं। अगर देखा जाए आज अगर 10 बड़े भारत के अखबारों की एक सूची बनाई जाए तो उसमें तीन जो बड़े अखबार हैं ऊपर से वो हिंदी के हैं। अगर चैनलों की सूची आप बनाएँ तो हिंदी के चैनल उनका डंका बज रहा है, डंका पीट रहे हैं वे अपनी TRP को लेकर, अपनी दर्शनीयता को लेकर, अपनी लोकप्रियता को लेकर, इसमें कोई दो राय नहीं, खासकर जो बड़े चैनल हैं। लेकिन इसके बावजूद अगर देखते हैं आप, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आमतौर पे अगर पूरे अखिल भारतीय स्तर पर देखें तो हिंदी मीडिया को अभी भी प्रोफेशनल आधारों पर एक उसकी जो हैसियत है उसके हिसाब से अभी भी ऐसा लगता है कि दोयम दर्जे का माना जाता है।
अगर दर्जा तय करना चाहते हैं हम तो हिंदी मीडिया पहले दर्जे का मीडिया है। जो हमारे सामने मौजूद मीडिया है उसमें अगर हम दर्जा तय करना चाहते हैं, सवाल ये उसे दोयम दर्जे का माना जाता है तो उसकी वजह तो अंग्रेज़ी है। जो भारत का विजन है, भारत का प्रभुवर्ग है, उसके ऊपर जो अंग्रेज़ी का रंग रुतबा है, उसकी वजह से जो चीज़ अंग्रेज़ी में नहीं है वो सब दूसरे, तीसरे, चौथे, पाँचवें दर्जे की है। भले ही उसको देखने वाले, सुनने वाले, पढ़ने वाले अंग्रेज़ी अंग्रेज़ी वालों की संख्या में कई गुना क्यों ना हो। आप देख सकते हैं जो राष्ट्रीय पाठक सर्वेक्षण होता है उसमें अंग्रेज़ी के अखबार का नंबर नीचे से पहले दस में नीचे से दूसरा यानी नौवें नंबर पे होता है। इसके बावजूद ये जो भारत का भारत के शासक हैं, हुक्मरान हैं, वो अंग्रेज़ी का अखबार पढ़ते हैं, वो हिंदी का अखबार कम पढ़ते हैं उसके मुकाबले, तो उसकी वजह से ही कहा जाता है कि दूसरे नंबर का है। मेरा मानना यह है कि अपनी तमाम खामियों और तमाम सीमाओं के बावजूद हिंदी के मीडिया ने बहुत प्रगति की है और मैं कहूँगा भारतीय भाषाओं के मीडिया ने भी बहुत प्रगति की है। और जैसे ही अंग्रेज़ी का रुतबा कम होगा इस देश में, जो निश्चित रूप से कम होगा ही, मुझे तो पूरा यकीन है, वैसे ही ये शिकायत भी ख़त्म हो जाएगी कि हिंदी का मीडिया और भारतीय भाषाओं का मीडिया दूसरे नंबर पर माना जाता है।
लेकिन राहुल जी, अगर अभय जो कह रहे हैं एक जो हैसियत या रुतबे की बात, वो ठीक है, अपनी जगह है, लेकिन अभी भी अगर journalism के हिसाब से देखें, जर्नलिस्टिक एक प्रोफेशनलिज्म के आधार पर देखें तो रिपोर्टिंग का मसला हो, बड़े विमर्श का मसला हो, बड़ी बहस को जन्म देने का मसला हो, या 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 कोई एक नई चीज़ जो journalism में सोची जाए, एग्जीक्यूट की जाए, इस तरह के इश्यूज को उठाया जाए, तो वाकई हिंदी journalism अभी पीछे कई बार जाकर गिरता है और लगता है कि वो अंग्रेजी को फॉलो कर रहा है।
देखिए, थोड़ा सा मैं अभय की बात को ही आगे बढ़ाऊंगा कि उसका एक बहुत बड़ा कारण ऐसा दिखता है अगर, तो ये है कि देखने वालों की निगाह और भाव क्या है, कौन है देखने वाले, उनकी वो कहाँ से, उनकी अपनी पृष्ठभूमि और मानसिकता क्या है। और ज़्यादातर ये जो लोग हैं जो ये तय करते हैं कि किसका दर्जा कैसा है, ये ज़्यादातर अंग्रेज़ी या अंग्रेज़ियत से प्रभावित, अंग्रेज़ी के जादू से सम्मोहित लोग हैं। लेकिन कुछ अंतर हैं भाषाई मीडिया में और अंग्रेज़ी मीडिया में। उसमें हिंदी मीडिया को मैं भाषाई मीडिया में ही रख के करूँगा, इसलिए केवल हिंदी मीडिया की बात करने की ज़रूरत शायद नहीं है उतनी। कुछ अंतर है जो हिंदी जो दोनों भाषाओं के मीडिया के जो बहुसंख्यक वर्ग है उसके वर्ग चरित्र से प्रभावित होते हैं। अब हिंदी मीडिया का जो, चाहे वो पाठक हो या दर्शक हो, वो ज़्यादातर उसका बहुसंख्यक निम्न मध्यम वर्गीय, गरीब और मध्यम वर्गीय, ये उसमें जैसे हम उच्च वर्ग कहेंगे और अमीर कहेंगे वो कम हैं। इसलिए इस वर्ग की पसंद नापसंद, उसकी सोच, उसकी जीवन शैलियों, उसके खान पान, तो सोचने, महसूस करने और उसके भाव जगत से प्रभावित और उनको प्रतिबिंबित करने वाली चीज़ें आपको हिंदी मीडिया में ज़्यादा दिखती हैं। अंग्रेज़ी मीडिया में यही अंतर आप उनके वर्ग चरित्र से प्रभावित उनके कंटेंट में देख सकते हैं। लेकिन एक बात मैं इसमें सहमत हूँ कि हिंदी में अंग्रेज़ी की तुलना में हम जिसे प्रोफेशनलिज्म कहते हैं वो एक, एक मैक्रो दृष्टि रखते हुए थोड़ा सा कम है और अभी हिंदी पत्रकारिता को काफ़ी कुछ करना बाकी है।
अजित, अगर हम चैनल की बात करें तो वाकई I mean Hindi के चैनलों का जैसे लगता है कि तूती बोल रही है, अगर अगर पूरे हिंदुस्तानी मीडिया में देखा जाए। लेकिन एक जो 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 बात राहुल जी कह रहे हैं कि ठीक है, हैसियत हमारी है, लेकिन हिंदी मीडिया की कहीं ना कहीं एक प्रोफेशनल जो कॉन्स्ट्रेंट्स हैं, जैसे मान लीजिए कोई बहुत बड़ी घटना हो जाती है, बहुत बड़ा हादसा हो जाता है, बहुत कम दर्श जिसके पास दर्शक हैं वो चैनल भी या वो अखबार भी जिसके पाठक बहुत ज़्यादा हिंदी में हैं और जिस हिंदी अंग्रेजी अखबार के बहुत कम पाठक हैं हिंदी अखबार के मुकाबले, उसका करस्पॉन्डेंट पहले उस जगह पहुंच जाता है।
जाहिर है Urmilesh जो आप कह रहे हैं, कई बार ऐसा लगता है ये मैनेजमेंट और उसके नज़रिए का फ़र्क है, उस पर मैं बात करूंगा, लेकिन जो अभय जी और राहुल जी ने कही वो बहुत अहम है। और आप सवाल ये उठता है कि आप कहां से देख रहे हैं और तब आपको फर्क नजर आ रहा है। दिल्ली से अगर आप देखते हैं तो जरूर लगता है कि अंग्रेजी मीडिया का बहुत असर है। एक अंग्रेजी अखबार, राष्ट्रीय अखबार, दो तीन अखबार जो दिल्ली से बड़े अखबार हैं, टाइम्स ऑफ इंडिया, एक्सप्रेस या एचटी, उसमें अगर छह कॉलम की पांच खबर कॉलम की कोई खबर छपती है, उसका इंपैक्ट और उसका असर आपको शाम होते होते हर चैनल पर दिखने लगता है और वो रूट टाइम्स ऑफ इंडिया होता है, लेकिन दो दिन तक वो एजेंडा सेट करता है।
Exactly.
हिंदी में ऐसे मौके कम आते हैं, लेकिन अगर आप राज्यों में जाएंगे तो नजरिया आपका बदलेगा। आप लखनऊ में बैठकर देखें, अगर पटना में बैठकर देखें, पटना से एक बड़ा अखबार निकलता है हिंदी का, पांच छह लाख सर्कुलेशन है, उसी ग्रुप का अंग्रेजी अखबार का सर्कुलेशन उससे वन फिफ्थ होगा। पटना में आपकी राय शायद चेंज हो जाएगी हिंदी और अंग्रेजी को लेकर, वही लखनऊ में होगी। लेकिन दिल्ली चूंकि पावर सेंटर है, मनमोहन सिंह से लेकर पूरा लुटियन जोन, साउथ Block, north block, Shastri Bhavan में रहने वाले जो लोग पॉलिसी मेकर हैं, डिसीजन लेने वाले लोग हैं, वो अंग्रेजी को अंग्रेजी के चश्मे से ही पढ़ते हैं। अंग्रेजी में जितना रिसोर्स पर, मैन पावर पर और रिपोर्टिंग पर जितना इन्वेस्ट किया जाता है, मैनेजमेंट करता है, सेम मैनेजमेंट जो हिंदी चैनल या हिंदी अखबार है उसका नजरिया अलग है, उसी मैनेजमेंट का अंग्रेजी अखबार, अंग्रेजी चैनल को लेकर नजरिया अलग है।
हाँ, लेकिन लेकिन अजित, मैं बीच में एक सवाल आपसे करना चाहता हूं, क्योंकि आप स्वयं डील कर रहे हैं सारे न्यूज अफेयर्स को अपने चैनल में और देख रहे हैं बहुत वर्षों से, प्रिंट में आपने देखा है। न्यूज़ ब्रेक अगर बड़े देखे जाएं, जो जो झकझोरता है, आई मीन पूरे पॉलिटिकल क्लास को, ब्यूरोक्रेसी को, पूरे समाज को उद्वेलित करता है, बड़े न्यूज़ ब्रेक भी अगर देखा जाए तो अंग्रेजी अखबार कर रहे हैं। चैनल की बात छोड़िए, अंग्रेजी अखबार हाल के अगर पाँच दस बड़े ब्रेक देखा जाए तो उसमें हिंदी अखबार नहीं है।
मैं अखबार के संदर्भ में मैं Urmilesh से सहमत हूं, क्योंकि तीन चार अखबार का नाम मैंने ही लिया जो तीन अखबार हैं।
जी जी जी।
अगर पिछले दो साल तीन साल के बड़े बड़ी खबरें, घोटाले और जो भी सरकार करप्शन सिस्टम की बात करेंगे, अखबारों ने ब्रेक किया। चैनल में अगर देखें थोड़ा फर्क आता है, हालांकि अखबार से भी खबरें उठती है, लेकिन फर्क थोड़ा आता है।
विष्णु जी, जैसे आप स्वयं एक मैगजीन में एक बेहतर प्रयोग कर रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन आप अगर चैनलों को देखिए हिंदी के, खबरों को लेकर, विश्लेषण को लेकर के और जो विमर्श को लेकर जो बड़ी बहस भी अगर छेड़ना है तो वहां भी कहीं ना कहीं कमजोरी हिंदी मीडिया में दिखाई देती है। क्या इसके पीछे ये तो नहीं कारण है कि हमने जो संपादक हमारे हैं, जो हमारे हमारा जो मैनेजमेंट है, उसमें कहीं ना कहीं कोई समस्या है, कहीं ना कहीं विजन की समस्या है, दबाव नहीं बन पा रहा है मैनेजमेंट का, या मैनेजमेंट ही गवर्न कर रहा है पूरे editorial को?
हाँ, ये सारी चीज़ें हैं कि एक तो ये है कि जो मैनेजमेंट है तमाम अखबारों का और मीडिया चैनल्स का भी, उसकी दृष्टि जो है अंग्रेज़ी और हिंदी को लेकर बहुत अलग-अलग होती है। आप जहाँ दिल्ली से जो अखबार निकल रहे हैं, जो हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों में निकल रहे हैं, आप देखेंगे कि जो खर्च वो अंग्रेज़ी के अखबार के लिए करते हैं उसका एक बटा दस खर्च करने के लिए भी तैयार नहीं होते। यही, यही उन चैनलों के बारे में है जो अंग्रेज़ी और हिंदी दोनों में काम करते हैं। तो ये दृष्टि का भी सवाल है और दुर्भाग्य से मैं थोड़ी बात कड़वी लगती है, लेकिन ये कम से कम अखबारों के बारे में यह सच है कि आज हमारे पास जो है बड़े संपादक नहीं हैं जिनके पास बड़ा विजन हो, और अगर किसी के पास होता भी है तो उसे जो है आज बाज़ार के दबाव के कारण और दूसरे दरअसल हिंदी के अखबारों और मीडिया को मालिक भी ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं कि अपने संपर्क जो है वो सत्ताधारी वर्ग से बनाने के लिए। तो ये दृष्टि जो है बहुत शुरू से मालिकों की रही है कि वो इनको अपने लिए, अपने हितों के लिए इस्तेमाल करने की बहुत कोशिश करते हैं और इसीलिए चयन में आप ज़्यादातर देखेंगे, मैं अपवादों की बात छोड़ देता हूँ, ज़्यादातर आप देखेंगे कि ऐसे संपादकों को नियुक्त किया जाता है जो कि लगातार जो है मालिकों के काम करवाने में सफल हो सके। मणिशंकर अय्यर ने एक बार कहा था कि आप प्रधानमंत्री की आलोचना तो कर सकते हैं, सरकार की आलोचना कर सकते हैं, लेकिन ये जो बड़े घराने हैं, मल्टीनेशनल घराने हैं, इनकी आलोचना करना आपके लिए मुश्किल है, क्योंकि ये कल आपका विज्ञापन तत्काल बंद कर देंगे।
अभय, विष्णु जी की बात जो है उसमें एक चीज़ ज़रूर निकल के आ रही है कि क्या वाकई एक ज़माना था हिंदी में आप देखा है कि साहित्यकार संपादक हुए, बाद में हुआ ये कि साहब न्यूज़ को कैसे डोमिनेंट बनाया जाए पत्रकारिता में, तो ऐसे संपादक आए जिन्होंने जिस, जिनको कहा जाता है हिंदी में पहली दफ़ा एटीज़ के बाद और नाइन्टीज़ की शुरुआत में कि ऐसे संपादक आए जिन्होंने ज़मीनी एक, एक पहचान दी, या यूँ कहा जाए कि ग्रासरूट की जो रिपोर्टिंग है उससे अखबार को या मैगजीन्स को जोड़ा। ये एक दौर था। लेकिन जैसे ही वो बिल्ड होने लगी संस्था संपादक की, ऑल ऑफ सडन तब तक बहुत सारी चीज़ें सामाजिक आर्थिक रूप से उनमें बदलाव आया और हिंदी संपादक नाम की जो संस्था है वो वो विलुप्त दिखने लगी।
दो बातें, एक बात बहुत जल्दी।
जी।
पहली बात तो मैं इससे सहमत नहीं हूँ कि जो साहित्यकार संपादक थे उन्होंने हिंदी पत्रकारिता का कोई विकास किया। जब तक साहित्यकारों के हाथ में संपादक की बागडोर रही तब तक हिंदी पत्रकारिता का विकास रुका रहा, हिंदी पत्रकारिता की भाषा का विकास रुका रहा।
जी,
वो जब हटे, जब वो गलत, एक मिनट, पूरी पूरी नहीं नहीं, मेरा कहना है कि मैं ये कहता हूं कि दैनिक पत्रकारिता जो है वो है असली चीज, बाकी सब फॉलो अप एक्शन है, चाहे वो साप्ताहिक पत्रकारिता हो, विचार पत्रकारिता हो।
लेकिन सबसे अधिक अखबार और मैगजीनें उसी समय बिकी, शुरू का दौर अगर देखा जाए।
और दैनिक पत्रकारों में हिंदी हिंदी के साहित्यकारों ने बहुत गड़बड़ की, उन्होंने हिंदी पत्रकारिता की भाषा का विकास ही नहीं होने दिया। जब प्रभाष जोशी, राजेंद्र माथुर, इस तरह के लोग पत्रकारिता में आए और कविता और कहानी लिखना आपकी प्रतिष्ठा का मुख्य स्रोत नहीं रह गया, पत्रकारिता आपकी प्रतिष्ठा का मुख्य स्रोत हो गया, तभी हिंदी पत्रकारिता का विकास शुरू हुआ।
जी।
नंबर एक बात। दूसरी बात, ये जो हिंदी पत्रकारिता में जो हम संकट देख रहे हैं कि संपादक खत्म होता जा रहा है, एक बड़े दृष्टि वाला, जैसे विष्णु जी ने कहा बड़े आहत मन से कि एक बड़ी दृष्टि वाला संपादक खत्म होता जा रहा है, मैं उनकी बात से सहमत हूं। लेकिन ये केवल हिंदी पत्रकारिता का संकट नहीं है, ये अंग्रेजी पत्रकारिता का भी संकट है। नब्बे के दशक की शुरुआत में ही जब एक बड़े अखबार के मालिक के लड़के ने यह कह दिया कि एडिटर्स आर वॉल हैंगिंग्स, उसके बाद से संपादक नामक संस्था का बुरी तरीके से क्षय हुआ और वो हिंदी ही नहीं अंग्रेजी में और सभी जगह खत्म हो गई।
या।
मालिक अनिवार्यता संपादक होने लगे, या संपादक खुद नहीं होते तो किसी मैनेजर को संपादक बनाने लगे, या उन्होंने ऐसा संपादक चुन लिया जो खुद मैनेजर नुमा था।
अभय ने एक महत्वपूर्ण बात उठाई है और वाकई ये विवाद का विषय है, बहस का विषय है कि कितना रोल उन संपादकों का था जिन्होंने शुरुआती दौर में, चाहे वो विशाल भारत हो, चाहे वो साप्ताहिक हिंदुस्तान हो, धर्मयुग हो, दिनमान हो, उन पत्रिकाओं के जरिए पत्रकारिता जी जी जी
अब एक बात और जोड़ दूं, हिंदी पत्रकारिता के शुरुआती विकास में जो श्रीनारायण गर्दे या बाबूराव विष्णु पराड़कर, ये जो संपादक थे, इनकी प्रतिष्ठा साहित्यकार होने के नाते नहीं थी।
नहीं थी।
ये बीच का जो पीरियड है, बीच की अवधि जो है, इसमें साहित्यकारों को हिंदी पत्रकारिता के बड़े-बड़े अखबारों की कमान दी गई, उससे पत्रकारिता का विकास रुका, ये मैं कह रहा हूं।
जी। हम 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 इस विषय को और जारी रखेंगे कि इसमें क्या रिश्ता है, किस तरह के संपादक आए बाद के दिनों में, जिसको आप कह रहे हैं कि एक प्रोफेशनल उन्होंने आधार दिया पत्रकारिता को, और आज क्या स्थिति है। हम एक अंतराल के बाद फिर मिलते हैं और इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे।
राहुल जी, अभय ने एक सवाल उठाया है कि उनका ये कहना है कि जो पत्रकारिता, जो प्रोफेशनल पत्रकारिता जिसे कहते हैं, वाकई उसको जो ज़मीन दी उन लोगों ने दी जो साहित्यकार नहीं थे, जो बुनियादी तौर पे ये कथा लेखन या कविता इस तरह की चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं थे, डायरेक्ट वो न्यूज़ से उनका साबका था। लेकिन जो विशाल भारत जैसे अखबार हैं, मैगजीन्स हैं, साप्ताहिक हिंदुस्तान, धर्मयुग, सारिका या या दिनमान, सबसे महत्वपूर्ण दौर था दिनमान का जिसने कि हिंदी पत्रकारिता को एक स्वरूप दिया। तो क्या आपको लगता है कि इन इन ये जो बैकग्राउंड है उसमें और बाद की जो बैकग्राउंड जिसकी वो चर्चा कर रहे हैं राजेंद्र माथुर, प्रभाष जोशी, लेकिन आज जो हालत है वो हम उस ट्रेडिशन या उस विरासत को क्या आगे बढ़ा रहे हैं या कहीं ना कहीं स्थगन है?
देखिए, हर पत्रकारिता देखिए हर पत्रकारिता जो थोड़ा सौ एक साल रही है उसके दौर होते हैं। अंग्रेज़ी पत्रकारिता के भी दौर थे, हिंदी पत्रकारिता और हर भाषा की पत्रकारिता के अपने एक दौर होते हैं। इन बहुत सारे दौरों से निकल के आज ये पत्रकारिताएं अपनी अपनी जगह पहुंची हैं। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि अंग्रेज़ी में भी डोम मोरेस थे जो उतने ही जो जो केवल पत्रकार नहीं थे, श्यामलाल केवल पत्रकार नहीं थे। और अगर श्यामलाल जो टाइम्स ऑफ इंडिया के इतने मशहूर वो होते हैं, श्यामलाल की अंग्रेज़ी और वो जो लिखते थे वो उनके अपने अखबार के पाँच प्रतिशत से ज़्यादा पत्रकार और पाठक समझ नहीं सकते थे, उनके अपने पत्रकार समझ नहीं सकते थे। तो केवल हिंदी को कटघरे में रखना और हिंदी के लेखकों पत्रकारों को मैं नहीं समझता, ये एक ऐतिहासिक क्रम है।
जी।
तो हम उस उससे हमें अब ज़्यादा कुछ मिलने वाला नहीं है। हम देखें कि आज की स्थिति क्या है।
लेकिन आज की बात अगर नहीं राहुल जी, आज की अगर हम बात करें तो आप देखिए हिंदी अखबार जो है इतना बिक रहे हैं, उनके उनके पेज बढ़ रहे हैं, उनके पास रेवेन्यू भी ठीक ठाक है, लेकिन आप अगल बगल अपने देश की नजर डालिए, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, नेपाल है, आई मीन कहीं भी आपके हिंदी अखबारों का एक करस्पॉन्डेंट नहीं मिलेगा।
हिंद इसके लिए हमें संपादक से नहीं, उसके ऊपर मालिक से शुरुआत करनी पड़ेगी। जिम्मेदारियों का क्रम वहां से शुरू होता है। और ये बात सच है कि हिंदी के मालिकों ने अपने पत्रकारों में, अपने संपादकीय विभागों में, अपने संपादकीय कर्म में और उत्कृष्टता में पैसा नहीं लगाया है, उतना ध्यान नहीं दिया है। वो पैसा कमाने में ज़्यादा उनका ध्यान रहा है। अपने अपने अखबारों को और अपने प्रोडक्ट को बेहतर बनाने में और उसको उच्च स्तरीय बनाने में और निरंतर बेहतर बनाने में उन्होंने निवेश नहीं किया है। ये खुद उनकी अपने प्रोफेशनलिज्म की कमी है।
लेकिन अजित, ये ये क्या वजह है कि अगर अंग्रेजी में संपादक चाहे वो आ, आ, प्रिंट में हो या चैनल में हो, वो अगर प्रेशराइज कर ले रहा है मालिक को, तो क्या वजह है कि हिंदी में, खासकर प्रिंट में मैं जानना चाहता हूं कि ब्यूरो के ब्यूरो जो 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 ऑफिसेज हैं रीजनल लेवल पर वो डिसमेंटल किए जा रहे हैं, कोई ज़रूरत नहीं, लोग एजेंसी की कॉपी से अखबार निकाल रहे हैं, तो आखिर ये वजह क्या है? क्यों नहीं, क्या क्या इस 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 नाते ये ड, वो डर रहे हैं कि साहब मालिक नाराज हो जाएगा कास्ट कटिंग अगर नहीं होगी तो?
नहीं, मुझे लगता है वो फैक्टर नहीं।
हाँ
Urmilesh जी, राहुल जी ने जो कहा बहुत अहम है कि मालिक, मैनेजमेंट और प्रमोटर से शुरुआत होती है। जहां आप बात करेंगे तीन बड़े ग्रुप के अखबार जो दिल्ली से ही निकलते हैं, बड़े घराने हैं देश के मीडिया के, तीनों का हिंदी और अंग्रेजी दोनों अखबार है। और सालों से, दशकों से है और बहुत मोटी कमाई वाले तीनों अखबार हैं, एड रेवेन्यू सैकड़ों करोड़ में है। बट उन तीनों अखबारों की स्थिति तुलना भी करेंगे जो संक्षिप्त में विष्णु नागर जी ने भी कहा, उसी अखबार और उसी घराने के अखबार में आपको ये फर्क नजर आएगा। लेकिन वहां अगर ये कहें कि अंग्रेजी अखबार का संपादक अपने मैनेजमेंट पर दबाव बना के वाशिंगटन, लंदन या पाकिस्तान में अपॉइंटमेंट करवा लेता है, या रिसोर्स पर ज़्यादा खर्च करता है, या रिपोर्टिंग पर या रिपोर्टर को बीस जगह इलेक्शन में डिप्यूट करने पर ज़्यादा खर्च करवा लेता है और हिंदी का संपादक कमजोर है, सिर्फ ये फैक्टर नहीं है। मालिक भी अंग्रेजी वाला है। यहाँ दोनों में फर्क है। एक वो घराने हैं जिसका मालिक अंग्रेजी बैकग्राउंड का है, कहीं लंदन से और कैम्ब्रिज से एमबीए करके आया है। एक वो अखबार है जो हिंदी में कहीं से शुरू हुआ, लखनऊ पटना से शुरू होकर आज तीस पच्चीस एडिशन है। वो अखबार विस्तार तो कर रहा है, लेकिन रिसोर्स और मैन पावर और खबरों के चयन पर कितनी मेहनत की जाए, एक खबर को डिग करने में एक महीना लगे, ऐसे रिपोर्टर को इतनी आजादी देकर क्या वो करने को तैयार है जो अंग्रेजी अखबार करते हैं। तो दोनों जगह की मानसिकता, दोनों डिफरेंट सिचुएशन है Urmilesh जी, दोनों को अलग करके देखना होगा।
नहीं विष्णु जी, विष्णु जी क्या आप सहमत हैं कि हिंदी हिंदी के जो अखबार हैं उनका जो संपादकीय जो प्रबंधन है, संपादकीय प्रबंधन की बात, बात मैं कर रहा हूं जिसमें एडिटर भी शामिल होता है, क्या वो वो वाकई दबाव नहीं बना पा रहा है या या ये मैनेजमेंट के ही कारण सब कुछ हो रहा है, बाजार का ये संकट है या विचार का भी संकट है?
देखिए, संकट तो ये है कि अभी भी जो है, जो जो अंग्रेज़ी और हिंदी अखबार जहाँ से निकल रहे हैं, तो वहाँ जो उसे अंग्रेज़ी अखबार से रेवेन्यू मिलता है, यानी बहुत सीमित प्रसार संख्या के बावजूद जो अंग्रेज़ी अखबार से उसे रेवेन्यू मिलता है और जो सत्ता तक पहुँच मिलती है, वो न तो हिंदी अखबार से उस उतना रेवेन्यू मिलता है। आजकल आजकल कम नहीं मिलता, ऐसा नहीं कह रहा हूँ मैं, लेकिन अंग्रेज़ी अखबार के मुकाबले उसका उसका रेवेन्यू बहुत कम है। और सत्ता तक जो है हिंदी के अखबार की जैसा अभय जी ने बहुत बहुत कम पहुँचे, बल्कि लगभग नहीं पहुँचे। हमारा हमारा जो हिंदी का अखबार है या हिंदी का मीडिया है, वो असल में जनता को ही संबोधित है बुनियादी रूप से, और कम से कम दिल्ली में तो ये दृश्य ही दिखाई देता है, जैसे कि आपने बताया कि
लेकिन लेकिन विष्णु जी, जनता को संबोधित आप कह रहे हैं, मैं एक आपसे सवाल उठाता हूं। एक बड़े अखबारी संस्थान का हिंदी एडिशन, आ, आ, वो बाइलिंगुअल ग्रुप है, हिंदी एडिशन वो लॉन्च करने जा रहे हैं, बल्कि रीलॉन्च करने जा रहे हैं, क्योंकि पहले निकालते थे, बंद कर दिया, और हिंदी के दो बड़े प्रदेशों में वो जा रहे हैं। और वहां मैंने देखा उनका विज्ञापन जो उनके अंग्रेजी अखबार में छपा, वो ये बता रहे हैं कि हम आ रहे हैं हिंदी में यहाँ, और उसमें बता रहे हैं कि हम जो आ रहे हैं बाजार में, हम आप बता रहे हैं पाठकों को कि हम आपका भाग्य भी बताएंगे, हम सोमवार से लेकर शनिवार तक बताएंगे कि आप कैसे अपने हर दिन को शुभ रखें। एक बड़े संस्थान की बात मैं कर रहा हूं जो डेमोक्रेसी, साइंटिफिक टेम्पर, जिनके अंग्रेजी अखबारों में डिस्कशन उस पर होता है, नए डिस्कोर्स के साथ वो अंग्रेजी में दिखते हैं, लेकिन हिंदी में वो अपने नए पाठकों को चुराने के लिए कह रहे हैं कि हम आपका भाग्य फल भी बताएंगे। तो ये, ये क्या विडंबना है?
बिल्कुल बिल्कुल ये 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 दरअसल ये एक पूरी मानसिकता है जो आप हर जगह टीवी में भी देखेंगे, और अखबारों में भी देखेंगे कि वो ये समझते हैं कि जो हिंदी का जो चैनल है या हिंदी का जो अखबार है उसका पाठक जो है उसको एक देश दुनिया से कोई खास लेना देना नहीं।
जी।
इसलिए आप देखेंगे कि बड़ी से बड़ी खबर हो तो चैनल पर नाच गाने, न्यूज़ चैनलों पर, बाकी की बात नहीं कर रहा हूँ, न्यूज़ चैनलों पर नाच गाने चलते रहते हैं।
एक ही संस्थान से एक अंग्रेजी अखबार निकल रहा है, उसमें साइंटिफिक टेम्पर की बात हो रही है, उसमें बड़े-बड़े विमर्श हो रहे हैं। क्या हिंदी पाठक को इतना दकियानुसी, इतना पिछड़ा, इतना अज्ञानी समझा जा रहा है, जबकि आप कह रहे हैं कि बहुत विकास हुआ है और नई चीज आई है हिंदी पत्रकारिता में?
भाई किसी एक अखबार, किसी एक अंग्रेजी अखबार और पत्रिका की बात तो अपवाद हो गई।
कि आप सुबह-सुबह बताएं कि भाग्यफल हम बताएंगे?
अगर आप पूरी अंग्रेजी पत्रकारिता की बात करें तो उसका साइंटिफिक टेम्पर और इन सब चीज़ों से कोई संबंध नहीं है। वो भी उतना ही टैरो कार्ड और इतना ही सब भविष्यफल बताता है, उसमें भी उतनी ही ऊल जलूल चीज़ें छपती हैं, उतने ही घटिया और जलील तरीन किस्म के लेख छपते हैं जो कि आप हिंदी में ढूंढेंगे तो आपको कुछ कम मिलेगा। दूसरे, हिंदी जगत, हिंदी जो जगत है जो अंग्रेजी जगत से भिन्न है, अगर उसके समाचार, उसकी धड़कनों का आपको पता लगाना हो, उसकी सांस्कृतिक गतिविधियों का पता लगाना हो, तो, तो आपको अंग्रेज Hindi Media, Hindi Media में ही जाना होगा, अंग्रेजी मीडिया में तो नहीं जाना होगा। हिंदी का साहित्यकार मरता, अंग्रेजी में तो उसकी खबर नहीं छपती है, कोई श्रद्धांजलि नहीं छपती, कुछ नहीं होता है।
जी।
तो ये मानना कि हिंदी में कुछ खास तौर से बहुत घटिया हो रहा है, कुछ निकृष्ट हो रहा है और अंग्रेजी में कुछ विशेष रूप से कुछ श्रेष्ठ है, कुछ बेहतर है और कुछ साइंटिफिक टेम्पर टाइप की चीज है, मैं इससे सहमत नहीं।
आ, आ, आप राहुल जी कुछ कहना चाहते हैं?
जी, मैं मैं कहना सिर्फ ये चाहता था कि एक बुनियादी तथ्य ये है कि दोनों समाजों में अंतर है और वो अंतर आपके उनके मीडिया में प्रतिबिंबित होता है। हम ये नहीं मान सकते कि जो अंग्रेज़ी भाषी भारतीय है वो ठीक वैसा ही है हर चीज़ में, अपनी सोच में, जीवन शैलियों में, अपने मानसिक दुनिया में जैसी और अपनी जिज्ञासाओं में जैसा हिंदी का है। वो अंतर आपको दिखता है। ये बात हमें माननी ही पड़ेगी कि हिंदी का जगत, जो समस्त हिंदी जगत, उसमें अभी तो निरक्षरता भी पूरी तरह गई नहीं है, नवसाक्षरों का एक बहुत बड़ा वर्ग है, उसमें शिक्षा का, उच्च शिक्षा का प्रसार अंग्रेज़ी की, अंग्रेज़ी भारतीय की तुलना में काफ़ी कम है, उसमें पारंपरिकता का वर्ग बहुत बड़ा है और उसका दबाव बहुत ज़्यादा है।
लेकिन राहुल जी, उनको आप ज्ञान और जानकारी बांटना चाहते हैं या अज्ञान और अंधेरा?
अभी ज्ञान निर्माण, ज्ञान निर्माण में जुड़े लोगों की संख्या, उनकी मात्रा और ज्ञान, ज्ञानात्मक जिज्ञासाएं भी हिंदी में अंग्रेजी की तुलना में अनु, अनुपातिक रूप में कम हैं और वो आपको दिखता है।
सबसे अधिक कंप्यूटर को जानने की कोशिश करने वाले बच्चे कस्बे और गांव के हैं जो हिंदी में या भारतीय भाषाओं में, भारतीय भाषाओं में जो काम कर रहे हैं।
जानने की कोशिश करने वाले, ऐसा है, जानने की कोशिश करने वाले, और उसका टेक्नोलॉजी का आकर्षण ज्ञान का आकर्षण नहीं होता, एक दूसरी तरह का आकर्षण है।
जी जी जी, कुछ कहना चाहते हैं विष्णु जी आप इस पर?
जी, मैं क्या मैं कहना चाहता हूँ कि आज से 20 और 30 साल पहले का परिदृश्य देखें तो हिंदी के अखबारों में भी और हिंदी की पत्रिकाओं में भी, तब तो टीवी वगैरह नहीं था, उसमें आप इस तरह अज्ञान का अंधकार जो आज फैलाया जा रहा है वो पहले नहीं देखते थे आप।
जी। जी।
तमाम ऐसे अखबार, जैसे जैसे मैं उस ज़माने की नई दुनिया को याद कर सकता हूँ जो जिसे मैंने उस दौर में पढ़ा था, तो उसमें एक एक ये ज्योतिष का कॉलम तो होता था, उसके अलावा मुझे याद नहीं आता कि मैंने मैंने कोई मैंने इसके अलावा कोई चीज़ जो अंधविश्वास को बढ़ाने वाली हो वो देखी है।
राशिफल
या आज भी मैं समझता हूँ कि कुछ अखबार जो है ऐसे निकल रहे हैं जो इस काम को नहीं कर रहे हैं, या मैं नहीं मानता हूँ कि इसके बगैर जो है कोई अखबार नहीं निकल सकता, या क्योंकि निकालने का साहस न संपादक में है न मालिकों में है। वो साहस करने की वो नई नई कल्पनाशीलता की ज़रूरत नहीं है। और हम समाज को आज ज़्यादा पिछड़ा हुआ मान रहे हैं, जबकि जबकि आज से तीस साल पहले अगर तार्किक रूप से देखें तो तीस साल पहले से ज़्यादा पिछड़ा हुआ होना चाहिए। तब अगर ऐसी स्थिति नहीं थी तो आज ये स्थिति क्यों आई है, इसके लिए कौन जिम्मेदार है? क्या हमारी हमारी अपनी खुद की जो हम जो हम संपादक हैं या हमारे मालिकान हैं, उनकी मानसिकता इसके लिए जिम्मेदार नहीं है?
आ, इस टिप्पणी के साथ विष्णु नागर की हम इस चर्चा का भी समापन करते हैं कि कहीं न कहीं जरूर ये जायजा लेना होगा, इस बात का विश्लेषण करना होगा कि हम कहीं पाठकों को कम तो नहीं आंक रहे हैं, कहीं हम दर्शकों को इवैल्यूएट करने में, उनका मूल्यांकन करने में गलती तो नहीं कर रहे हैं। पाठक और दर्शक कहीं ऐसा तो नहीं कि हमसे और कुछ चाहता है और हम उसको परोस रहे हैं कुछ और। कई बार ऐसा लगता है, खासकर हिंदी पत्रकारिता के बारे में अगर हम देखते हैं, Hindi Media के बारे में देखते हैं, तो लगता है कि ये बाजार का संकट है, बाजार का ही दबाव है, मैनेजमेंट का दबाव है, मार्केटिंग का दबाव है, ब्रांड मैनेजर्स तय कर रहे हैं सारी चीज़ें। लेकिन हमें यह भी जरूर झांकना होगा अपने गिरेबान में कि कहीं संपादकीय जो टीमें हमारी हैं, जो संपादकीय नेतृत्व है, कहीं वहाँ विचार का संकट तो नहीं है। इस नोट के साथ, इस सवाल के साथ इस चर्चा का हम समापन करते हैं। आप चारों मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिए राज्यसभा टेलीविज़न।